अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए जो टिप लेके आई हूँ वो है हमारी wardrobe के हवाले से। तो हमारी wardrobe अगर ऑर्गेनाइज़ होएगी ना तो हमें एक चीज़ ढूंढनी नहीं पड़ेगी। हमारे जब अलमारी खोलेंगे तो सामने हर चीज़ वाज़ेह नज़र आनी चाहिए कि कौन सी चीज़ कहाँ पड़ी है, वरना अब हम लोग हैंगर पे हैंग कर देते हैं कपड़े, लेकिन उसकी लेंथ हमारे कपड़ों की इतनी ज़्यादा होती है कि सारी अलमारी जो होती है वो ना बस फुल फुल लगती है, भरी भरी लगती है, बहुत मैसी लगता है, देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो मैंने फिर सोचा ये क्यों ना हम ए, कुछ और जुगाड़ लगाएं ताकि हम जब अपनी wardrobe को खोलें तो हमें परेशानी ना हो, जो चीज़ हमें चाहिए वो हमें उसी वक्त मिल जाए। तो इस तरह से तय लगा के रखने का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि हम प्रेस करके तय लगा के रख देते हैं और जब पहनने का टाइम आता है ना तो फिर उसको प्रेस करने की ज़रूरत पड़ जाती है। इसलिए बेहतरीन तरीका यही है जो कि आप इस तरह से पहले आप प्रेस कर लें अपने कपड़ों को। प्रेस करने के बाद पहले अपनी शर्ट्स को जैसे मैंने आपको यहाँ दिखाया है किस तरह से फ़ोल्ड करते हैं, बिल्कुल ऐसे ही आप फ़ोल्ड करें। उसके ऊपर सीधा करके अपना ट्राउज़र रख दें। ये देखते जाएं, बिल्कुल ऐसे ही आपने अपना ट्राउज़र रखना है। ट्राउज़र रखने के बाद हम अपना दुपट्टा सबसे पहले एक हैंगर लेंगे, हैंगर के अंदर अपना दुपट्टा फिक्स करेंगे कि किस तरह से फ़िक्स करना है। नॉर्मली जैसे हम दुपट्टे फ़िक्स करते हैं ना वैसे ही करना है। अब अगली बात यह है कि आप बोलेंगे ऐसे तो हम सब कर सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल करते हैं, लेकिन हम कपड़े शलवार को भी ऐसे हैंग करते हैं, लेकिन बाद में कमीज़ जो है उसकी लेंथ बहुत ज़्यादा होती है तो हमारे wardrobe में नीचे स्पेस कोई नहीं बचती। तो ये जो मेरा तरीका है आज का, इसके साथ अगर हम इस तरह से अपने कपड़े हैंग करेंगे तो ये इनको दोबारा प्रेस करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी और हम जैसे रखेंगे वैसे के वैसे ही हमें मिल जाएंगे। आप तो जानते हैं हमारी शलवार कमीज़ की लेंथ जो होती है बहुत ज़्यादा लंबी होती है, तो हम हैंग करते हैं तो बिल्कुल अलमारी के नीचे तक टच कर रही होती है हमारी कमीज़ की लेंथ। तो इसलिए मैंने ये तो तरीका सोचा है, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। इसके साथ ऐसे अगर हम हैंग कर देंगे ना तो नीचे की स्पेस जो है वो बहुत ज़्यादा खाली होगी, वहाँ हम अपने कपड़े कोई भी फोल्ड करके अगर रखने हैं तो वो रख सकते हैं। अपने कोई भी ऑर्गेनाइजर्स वगैरह उनमें चीज़ें अपनी फ़िक्स करके रख सकते हैं, कोई बैग रख सकते हैं। तो ये देखें एक हैंगर में इस तरह से दो दो सूट आप रख सकते हैं। कितना इजीली हमने रख दिया ना। ये दूसरा सूट मैंने प्रेस कोई नहीं किया हुआ, ये बस मैंने आपको ना शो करने के लिए दिखाया है ताकि आपको आइडिया हो सके कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। इस तरह से देखिए मैंने दो सूट लगा दिए हैं और ये गिरेंगे भी नहीं। अक्सर होता है ना कि अलमारी में हम हैंग करते हैं और हमारे कपड़े नीचे गिर जाते हैं, ख़ास करके जो शर्ट्स होती हैं उनका शोल्डर कहीं लटक रहा होता है इस साइड से कभी उस साइड से। तो ये बहुत ही बेहतरीन तरीका है, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना ज़रूर कि आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा। और नेक्स्ट टाइम मैं आपको अपनी wardrobe को सारी सेटिंग दिखाऊंगी कि मैंने कैसे करके रखी हुई है। मुझे बताना अगर आपको इस चीज़ में इंटरेस्ट है तो। Thank you, अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं अपनी हदीस पाक की तरफ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अल्लाह ताला से ऐसी हालत की दुआ किया करो कि तुम कबूलियत का यकीन रखा करो और ये जान रखो कि अल्लाह ताला गफलत से भरे दिल की दुआ कबूल नहीं करता।